नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता Azam khan के घर पर इनकम टैक्स की कार्रवाई आज खत्म हो सकती है। आईटी टीम लगातार तीसरे दिन यह कार्रवाई कर रही है। सभी दस्तावेजों और एक एक चीज की बारीकी से खंगाला जा रहा। पूर्व मंत्री आजम ने आयकर अधिकारियों को बताया कि उनका एकमात्र आय का स्रोत भैंसों की डेयरी है। दूध बेचने से दिन का बीस हजार रुपए आता है, उसी आमदनी से घर चलता है। जांच से जुड़े एक अधिकारी ने बताया कि अपनी समाजवादी पार्टी को लेकर Azam khan का दर्द लगातार दिख रहा है। अनाज की बढ़ती कीमतों को लेकर भारत सरकार खासी सतर्कता बरत रही है। यही वजह है कि सरकार ने अनाज व्यापारियों, थोक विक्रेताओं और बड़ी श्रृंखला वाले खुदरा व्यापारियों के लिए स्टॉक सीमा से में कटौती की है। नए आदेश के तहत अब अनाज व्यापारी और थोक विक्रेता 2000 टन स्टॉक ही जमा कर सकते हैं। पहले ये सीमा 3000 टन थी। फैसले का ऐलान करते हुए खाद्य सचिव संजीव चोपड़ा ने बताया कि अनाज की बढ़ती कीमतों को देखते हुए हमने स्टॉक सीमा की समीक्षा की। भारतीय रिजर्व बैंक ने कुछ समय पहले नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों के लिए पैमाना आधारित रेगुलेशन या स्केल बेस्ड रेगुलेशन किया था। RBI ने अब इसी रेगुलेशन के तहत उच्च स्तर पर आने वाली नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों की लिस्ट जारी की है। यह लिस्ट मौजूदा वित्त वर्ष 2023-24 के लिए है। लिस्ट में LIC housing finance, Bajaj finance, Shriram finance और टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड सहित कुल 15 कंपनियां हैं। बीजेपी के राज्यसभा सांसद सुब्रमण्यम स्वामी का कहना है कि जी बीस का अध्यक्ष भारत दो साल पहले बन सकता था, लेकिन पीएम नरेंद्र मोदी ने 2024 चुनाव की खातिर दो देशों से अनुरोध किया था कि वो भारत से पहले समिट की अगुवाई कर ले। स्वामी का कहना है कि मोदी को लगता था कि चुनाव से ऐन पहले आयोजन होने से बीजेपी को चुनाव में फायदा मिलेगा। स्वामी का कहना है कि भारत अब जी बीस का अगुवा नहीं है, वहां रोटेशन से अध्यक्षी का फैसला होता है। इसके हिसाब से भारत के हाथ में अब जी बीस की कमान नहीं है। उनका कहना है कि बीजेपी इसे अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करेगी। केरल सरकार ने कोझिकोड जिले में निपाह वायरस का संक्रमण फैलने के बाद सभी शैक्षणिक संस्थानों को गुरुवार और शुक्रवार तक बंद रखने का फैसला किया है। राज्य सरकार की ओर से उन सभी लोगों तक पहुंचने की कोशिश की जा रही है जो संक्रमित पाए गए लोगों के संपर्क में आए हैं। इसके साथ ही केंद्र सरकार की एक टीम कोझिकोड पहुंच गई है। इस टीम ने निपाह वायरस से संक्रमित क्षेत्र का दौरा किया है। वहीं राज्य सरकार ने वायरस से संक्रमित होने वाले लोगों के क्वारंटाइन के लिए उचित इंतजाम करना शुरू कर दिया है। 2024 में लोकसभा चुनाव में भाजपा को मात देने के लिए बनाए गए 26 विपक्षी दलों के गुट INDIA गठबंधन ने 14 समाचार एंकरों की एक सूची जारी की है, जिनका उन्होंने बहिष्कार करने का ऐलान किया है। INDIA गठबंधन के नेता जिन पत्रकारों से बात नहीं करेंगे उनमें Aditi Tyagi Bharat Express, Aman Chopra news 18, Amish Devgan news 18, Anand Narasimhan news 18, Arnab Goswami Republic TV, Ashok Srivastava DD news, Chitra Tripathi Aaj Tak, Gaurav Sawant India Today, Navika Kumar Times Now, Prachi Parashar India TV, Rubika Liaquat Bharat 24, Shiv Aroor India Today, Sudhir Chaudhary Aaj Tak और हुसैन सिन्हा टाइम्स नाउ नव भारत का नाम शामिल है।
भारतीय जनता पार्टी के प्रमुख JP nadda ने गुरुवार को एक्स पर अपने पोस्ट में कांग्रेस पर कड़ा प्रहार किया और आरोप लगाया कि सबसे पुरानी पार्टी के पास अलग अलग विचारों वाले लोगों को खामोश करने के कई उदाहरण हैं। सनातन संस्कृति को कोसना प्रत्येक पार्टी सनातन संस्कृति के प्रति सर्वोत्तम दुर्व्यवहार करने में दूसरे से आगे निकलने की होड़ कर रही है। उन्होंने कहा, मीडिया को धमकाना, एफआईआर दर्ज करना, व्यक्तिगत पत्रकारों को धमकाना, किसे निशाना बनाना है, इसकी असली नाजी शैली में सूचियां बनाना। नड्डा ने यह भी कहा कि नवगठित विपक्ष को तुरंत अपनी हरकतें बंद करनी चाहिए। रॉयटर्स के एनालिसिस के अनुसार रूस ने नई इंडस्ट्री के लिए बेहद जरूरी एल्यूमिनियम के मामले में निर्भरता में बदलाव किया है। आर्थिक प्रतिबंधों से पहले रूस को एल्यूमिनियम की कच्ची सामग्री एल्यूमिना की आपूर्ति यूक्रेन और ऑस्ट्रेलिया से मिल जाती थी। पिछले साल फरवरी से जारी रूस यूक्रेन युद्ध के चलते रूस पर कई बड़े कड़े आर्थिक प्रतिबंध लगाए गए हैं। इससे रूस को एल्यूमिना की आपूर्ति बाधित हो गई, तो ऐसे में उसने चीन से इसे मंगाना शुरू किया, लेकिन अब रूस दूसरे विकल्प तलाश रहा है। Govinda का परिवार इस समय मुश्किलों में फंस गया है। दरअसल एक्टर का नाम 1000 करोड़ के pan India online Ponzi scam में आया है। कहा जा रहा है कि Govinda से the Odisha economic offences wing पूछताछ करेगी। Govinda के पास नोटिस भेजा गया है, जहां उनसे कुछ सवाल किए जाएंगे। उन्होंने समय पर हाजिर होना होगा। अथॉरिटीज का कहना है कि Govinda ने सोलर टेक्नो एलियंस कंपनी को अपने कुछ वीडियोज में एंडोर्स किया है। इन पर कुछ प्रमोशनल वीडियोज बनाए हैं। कांग्रेस ने गुरुवार को अपने सभी सांसदों को तीन लाइन का व्हिप जारी किया है, जिसमें उन्हें 18 से 22 सितंबर तक विशेष सत्र के दौरान संसद में उपस्थित रहने का निर्देश दिया गया है। तीन लाइन के व्हिप में कहा गया है कि राज्यसभा में कांग्रेस पार्टी के सभी सदस्यों से अनुरोध है कि वे 18 सितंबर से 22 सितंबर तक सदन की कार्यवाही स्थगित होने तक सुबह ग्यारह बजे से सदन में उपस्थित रहें और पार्टी के रुख का समर्थन करें। त्योहारों के दौरान खाने पीने की चीजों की किल्लत न हो और कारोबारी जमाखोरी कर मुनाफा न कमा पाए, इसके लिए सरकार ने बड़ी तैयारी कर ली है। सरकार का कहना है कि देश में गेहूं, चावल, चीनी, खाद्य तेल जैसी जरूरी खाद्य वस्तुओं की आपूर्ति पर्याप्त है और सरकार कालाबाजारी करने वाली पर कड़ी नजर रख रही है। इससे आगामी त्योहारों के दौरान इन खाद्य वस्तुओं की खुदरा कीमतें काबू में रहेंगी। हालांकि चावल की बढ़ती कीमतें सरकार के लिए चिंता का विषय बन गई है। अग्रणी क्रेडिट कार्ड कंपनी मास्टर कार्ड ने गुरुवार 14 सितंबर को घोषणा की कि उसने भारतीय स्टेट बैंक के पूर्व अध्यक्ष रजनीश कुमार को मास्टर कार्ड INDIA का अध्यक्ष नियुक्त किया है। मास्टर कार्ड ने एक बयान में कहा, रजनीश कुमार घरेलू भुगतान परिदृश्य को आगे बढ़ाने में मास्टर कार्ड की दक्षिण एशिया कार्यकारी नेतृत्व टीम का मार्गदर्शन करेंगे, जिसका नेतृत्व गौतम अग्रवाल कर रहे थे। उन्होंने भारत, ब्रिटेन और कनाडा में बैंक के महत्वपूर्ण परिचालनों के प्रबंधन में विभिन्न नेतृत्वकारी भूमिकाएं निभाई। उन्हें योनो प्लेटफॉर्म का नेतृत्व करने के लिए भी व्यापक रूप से श्रेय दिया जाता है। गंगा की घाटी, मैदानी इलाकों और बाढ़ वाले क्षेत्रों में भविष्य में ज्यादा ताकत वाले तूफान आएंगे। यही हाल मेकोंग के इलाकों का भी होने वाला है। इन तूफानों की संख्या कम जरूर होगी, लेकिन ताकत नहीं। यह खुलासा हुआ है न्यूकैसल यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं की स्टडी में। साल 2050 तक ऐसे तूफानों की ताकत बढ़ती चली जाएगी। न्यूकैसल यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों की टीम ने ट्रॉपिकल तूफानों का एक कंप्यूटर सिमुलेशन बनाया। वर्तमान मौसम, जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग के हिसाब से डेटा डाला। फिर पता चला कि दो हज़ार पचास तक ऐसे तूफानों की संख्या आधी हो जाएगी, लेकिन उनकी तीव्रता बहुत ज्यादा होगी, वो ज्यादा खतरनाक और ताकतवर होंगे।
पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी स्पेन दौरे पर है। उनकी इस यात्रा का मकसद है अपने राज्य के लिए विदेशी निवेश लाना। ट्रिप के दौरान भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली ने ममता बनर्जी से मुलाकात की। खबर यह है कि वो बंगाल के बिजनेस डेलीगेशन का हिस्सा होंगे और निवेशकों को लुभाने में सीएम का साथ देंगे। दोनों की मुलाकात के फोटो वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किए गए हैं। एक वीडियो में सौरव गांगुली एक मीटिंग में भी हिस्सा लेते हुए नजर आ रहे हैं। समाजवादी पार्टी के नेता और यूपी के पूर्व कैबिनेट मंत्री मोहम्मद Azam khan के ठिकानों पर आयकर विभाग की छापेमारी को लेकर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के प्रदेश प्रवक्ता मोहम्मद फरहान ने तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि अभी तो Azam khan के ठिकानों पर ईडी, सीबीआई, एसआईटी और आयकर की रेड पड़ रही है, लेकिन Azam khan अगर लाल कुर्ता और लाल टोपी पहनकर घर से बाहर निकलेंगे तो सांड भी पीछे पड़ जाएगा। अगर Azam khan के पीछे सांड पड़ गया तो वह मुश्किल में घिर जाएंगे, क्योंकि सांड को न ही कानून और न ही संविधान का पता है। संयुक्त अरब अमीरात के deputy CM Saif bin Zayed Al Nahyan ने हाल ही में संपन्न जी बीस सम्मेलन का एक वीडियो जारी किया है। वीडियो में भारत, मध्य पूर्व और यूरोप को जोड़ने वाले प्रस्तावित इकोनॉमिक कॉरिडोर के इस नक्शे में पीओके को भारत के अभिन्न अंग के रूप में दिखाया गया है। नक्शे में India Middle East Europe economic corridor में पीओके को एक अहम बिंदु के रूप में दर्शाया गया है। यूएई के डिप्टी पीएम का यह वीडियो पाकिस्तान को जाहिर तौर पर बेचैन करेगा। भारत में सौर ऊर्जा तेजी से बढ़ रही है। बड़े पैमाने पर इसके लिए सोलर पैनल चीन से आयात होते थे, लेकिन एक ताजा रिपोर्ट में पता चला है कि देश में सौर पैनलों का निर्माण बढ़ने लगा है और चीन से आयात में गिरावट आनी शुरू हो गई है। ऊर्जा थिंक टैंक एम्बर के नए विश्लेषण से पता चलता है कि भारत एकमात्र ऐसा देश है जहां चीन से सौर पैनल के आयात में बड़ी गिरावट देखी गई है। यह गिरावट इस साल की पहली छमाही में आई है। रिपोर्ट के अनुसार भारत की घरेलू सोलर मॉड्यूल निर्माण क्षमता में वृद्धि हुई है, जिससे चीन से भारत को मॉड्यूल निर्यात में छिहत्तर प्रतिशत की गिरावट आई है। असम के भाजपा मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा के परिवार के स्वामित्व वाली एक मीडिया कंपनी को केंद्र सरकार द्वारा दी गई 10 करोड़ रुपए की सब्सिडी ने राजनीतिक तूफान खड़ा कर दिया है। कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों ने भाजपा पर पक्षपात करने का आरोप लगाया है। पिछले हफ्ते एक असमिया समाचार वेबसाइट क्रॉस करंट ने बताया था कि media company Bright East Entertainment Private Limited, जिसका स्वामित्व मुख्य रूप से मुख्यमंत्री के परिवार के पास है, जिसमें उनकी पत्नी रेणुका भुइयां शर्मा, उनकी मां मृणालिनी देवी, उनके बेटे नंदल विश्व शर्मा और उनकी बेटी सुकन्या शर्मा शामिल है, को इसकी पच्चीस दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए की खाद्य प्रसंस्करण परियोजना के लिए 10 नवंबर 2022 को सब्सिडी प्रदान की गई थी। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली तीन न्यायाधीशों की पीठ ने कहा, मीडिया ट्रायल पेश किए जाने वाले सबूतों और निर्णय लेने वाले अधिकारियों द्वारा इसके मूल्यांकन को प्रभावित करके न्याय की दिशा में विचलन का कारण बन सकता है। इसके साथ ही शीर्ष अदालत ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को तीन महीने के भीतर पुलिसकर्मियों द्वारा मीडिया ब्रीफिंग पर एक व्यापक दिशा निर्देश तैयार करने का निर्देश दिया। केंद्र सरकार ने बीते 9 से 10 सितंबर को राजधानी में आयोजित जी बीस शिखर सम्मेलन के लिए नई दिल्ली क्षेत्र के सौंदर्यीकरण पर 4,110 करोड़ रुपए से अधिक खर्च किए हैं। भारत की अध्यक्षता में आयोजित दो दिवसीय शिखर सम्मेलन में नरेंद्र मोदी सरकार ने नई दिल्ली घोषणा पत्र पर आम सहमति बनाने में सफलता हासिल की। हालांकि विपक्षी दलों ने शिखर सम्मेलन पर खर्च को लेकर विशेषकर राजधानी के सौंदर्यीकरण पर जहां शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था, केंद्र सरकार पर निशाना साधा है।
हरियाणा पुलिस की एक विशेष टीम ने इकतीस जुलाई को नूह में ब्रजमंडल यात्रा के दौरान हुई हिंसा के दौरान एक विशेष समुदाय के लोगों को भड़काने के आरोप में जयपुर से कांग्रेस विधायक मामन खान को गिरफ्तार किया है। हिंसा मामले की जांच कर रही विशेष जांच टीम ने इससे पहले पच्चीस अगस्त को नूह जिले के फिरोजपुर झिरका विधानसभा क्षेत्र से विधायक मम्मन को लोगों को हिंसा के लिए उकसाने के आरोप में नोटिस जारी किया था और उन्हें इकतीस अगस्त को जाँच में शामिल होने के लिए कहा था। पृथ्वी के चारों तरफ आदित्य एल एक की चौथी बार कक्षा बदली गई है। इसे अर्थ बाउंड मैन्यूवर कहा गया है। ISRO का सूर्य मिशन अभी पृथ्वी के चारों तरफ दो सौ छप्पन किलोमीटर गुना एक लाख इक्कीस हजार नौ सौ तिहत्तर किलोमीटर की अंडाकार कक्षा में घूम रहा है। इसके ऑर्बिट बदलते समय मॉरिशस, बेंगलुरु के I S T R A C, Sriharikota के S D S C, S H A R और पोर्ट ब्लेयर के ISRO सेंटर से निगरानी की गई। अब आदित्य की अगली ऑर्बिट बदलने का काम उन्नीस सितंबर की रात दो बजे किया जाएगा। एक बार फिर से रतलाम का आतंकी कनेक्शन सामने आया है। रांची एनआईए से मिली सूचना पर रतलाम पुलिस और प्रदेश एटीएस ने जिले के आलोट से एक युवक को गिरफ्तार कर एनआईए को, को सौंपा है। युवक के पास से आईएसआईएस के चिन्ह वाला काला झंडा, मोबाइल और तमाम सिम समेत अन्य आपत्तिजनक सामग्री भी जब्त हुई है। एसपी राहुल लोढ़ा ने बताया कि एनआईए रांची ने अवैधानिक गतिविधियों में संलिप्त आईएसआईएस से कनेक्शन वाले फैजान अंसारी नामक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। मंगलवार को जारी हुए रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स के वार्षिक विश्लेषण के अनुसार वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में एक सौ अस्सी देशों में भारत एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार बीस के मुताबिक साल दो हज़ार उन्नीस में भारत में किसी पत्रकार की हत्या नहीं हुई, जबकि साल दो हज़ार अठारह में पत्रकारों की हत्या के छह मामले सामने आए थे। ऐसे में भारत में मीडिया कर्मियों की सुरक्षा को लेकर स्थिति में सुधार नजर आता है। हालांकि रिपोर्ट इस बात का जिक्र करता है कि दो हज़ार उन्नीस में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर कश्मीर के इतिहास का सबसे लंबा कर्फ्यू भी लगाया गया था। अगर आप विदेशों में छुट्टियां मनाने जा रहे हैं या पढ़ने जा रहे हैं तो आपके लिए काम की खबर है। दरअसल भारतीय रिजर्व बैंक की लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के तहत टैक्स कलेक्शन एट सोर्स की नई दरें अक्टूबर दो हज़ार तेईस से लागू होंगी। आसान भाषा में समझे तो एक अक्टूबर से विदेशी यात्रा, विदेशी शेयरों और म्यूचुअल फंड्स में निवेश पर टीसीएस के नए नियम लागू होंगे। हालांकि टीसीएस के नियम एक सीमा से ज्यादा खर्च पर ही लागू होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज इंजीनियर दिवस के मौके पर लोगों को बधाई दी। साथ ही उन्होंने सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को श्रद्धांजलि अर्पित की। पीएम मोदी ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट शेयर करते हुए लिखा, हम दूरदर्शी इंजीनियर और राजनेता सर एम विश्वेश्वरैया को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। वह पीढ़ियों को नव प्रवर्तन और राष्ट्र की सेवा करने के लिए प्रेरित करते रहते हैं। यहाँ चिक्काबल्लापुरा की झलकियां हैं, जहाँ मैंने इस साल की शुरुआत में अपनी यात्रा के दौरान उन्हें श्रद्धांजलि दी थी। भारत के पूर्व कप्तान एम एस धोनी का एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में वह अपनी बाइक पर एक यंग क्रिकेटर को लिफ्ट देते हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल भारत के पूर्व कप्तान एम एस धोनी को ट्रेनिंग सत्र के बाद रांची में एक युवा क्रिकेटर को बाइक की सवारी कराते देखा गया। खुशी जाहिर करते हुए एक युवा क्रिकेटर ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर धोनी की एक क्लिप साझा की, जिसमें उन्होंने इस युवा खिलाड़ी को अपनी बाइक पर घर वापस जाने के लिए लिफ्ट देकर मदद की। ऐसा माना जा रहा है कि रांची में धोनी ने ट्रेनिंग सत्र के दौरान हिस्सा लिया। सत्र के समाप्त होने के बाद धोनी का दिल छूने वाला वीडियो वायरल हो रहा है।
पासपोर्ट बनवाने वालों के लिए खुशखबरी आई है। पासपोर्ट बनवाने के लिए कार्यालय के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है। दरअसल भारत के विदेश मंत्रालय की तरफ पासपोर्ट सेवा सर्विस एक्सीलेंस वैन की शुरुआत की जा रही है। सर्विस के तहत चंडीगढ़ में क्षेत्रीय पासपोर्ट कार्यालय का चयन करते हुए पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर यह सेवा शुरू की गई है। चंडीगढ़ में गुरुवार को इस सेवा की शुरुआत की गई। साल के मोस्ट अवेटेड रियलिटी शो में एक बिग बॉस सत्रह का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वहीं बीते दिन मेकर्स ने सलमान खान के अलग अलग धांसू लुक के साथ शो का प्रोमो भी जारी कर दिया है। इसी के साथ इस रियलिटी शो की कंफर्म कंटेस्टेंट लिस्ट भी सामने आ गई है। इस लिस्ट में दो कपल और एक सिंह की एंट्री पक्की मानी जा रही है। फैन पेज की लिस्ट के मुताबिक ओरारिया सीरियल से घर घर फेमस हुई एक्ट्रेस ईसा मालविया के बिग बॉस सीजन सत्रह में एंट्री पक्की मानी जा रही है। दावा किया जा रहा है कि घर में जाने के बाद धमाल मचा देंगी। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने आज मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका बाजार के मीडिया अधिकारों के लिए निविदा आमंत्रण जारी किया। भारत, उप सहारा अफ्रीका, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा सहित कई बाजारों में मीडिया अधिकारों समझौता के सफल समापन के बाद आईसीसी अब मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका के अपने मीडिया अधिकार प्रक्रिया शुरू कर रहा है। टेंडर के लिए पुरुष और महिला क्रिकेट के अधिकारों को एक बार फिर अलग अलग बेचा जा रहा है, जिसमें टीवी और डिजिटल दोनों अधिकारों को मिलाकर दो चार साल के पैकेज उपलब्ध है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, नौसर अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारतीय क्रिकेट टीम में आपका मन पसंदीदा खिलाड़ी कौन है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।